जागो बच्चों जागो वरना पूरी जिन्दगी भागना पड़ेगा जिसने बच्पन में पढ़ाई में महनत नहीं की उसे पूरी जिन्दगी मजदूरी करनी पड़ेगी मतलब नो एदुकेशन, नो लाइफ और इस विशय में इसे प्रश्ण हो मुझसे आकर कभी भी मिल सकता है मैं कमिन सर कम कम, बैठो, कहो क्यों आना हुआ सर, पढ़ने में मेरा मन बिल्कुल नहीं लगता, बहुत उप जदा हूँ किताब खुलती है और तुरंट नीन दाती है, मैं क्या करूँ, मेरा पविश्य क्या होगा मौद, तो जणाब, आप मौद के मुँँ में प्रवेश कर रहे हो, याद रखो, नो एजुकेशन, नो लाइफ पर आप कौन? मैं अपने मुँँ से कुछ की तारिफ नहीं करता किशोर, ये मेरा मित्र, श्रीमान, परमबुद्धिमान, पपेड उर्फे पब्बु पपेट पढ़ाई से जुड़े सभी प्रश्न के सोलूशन है इसके पास इसका प्रिय सुत्र है, नो एडुकेशन, नो लाइफ प्रणाम पब्बु जी धन्यवाद, तो प्रश्न ये है कि आपका मन है, पढ़ने में नहीं लगता तो फिर आपके दिलो और दिमाग का तुर्थी ओप्रेशन करना होगा सर, ये कैसा सोलूशन? डरो नहीं, पब्बु का कहने का मतलब है, आपको पढ़ाई की महत्ता समझानी होगी नो एडुकेशन, नो लाइफ कहानी? कहानी? हाँ, सुनाओ, सुनाओ तो सुनो, एक छोटे से गाओं में दो विद्यार्थी रहते थे प्रियांस और स्रेयांस एक के लिए पढ़ाई आनंद और दुसरे के लिए बोस क्या हर वक्त बस पढ़ाई, पढ़ाई, पढ़ाई मुझी राम, लाइफ है, इन्जोई करो यार अभी नहीं तो कभी नहीं, बचपन में आनंद नहीं करोगे तो क्या भूडे हो कर ना चोगे? अभी नहीं पढ़ोगी तो क्या तुम, बढ़ी हो की पढ़ोगे? अभी नहीं तो कभी नहीं, याद रखो नो एजुकेशन, नो लाइफ प्रियांश प्रियांश बगेर पढ़े, जीवन का हर पल इन्जोई करेगा, समझे? तेरे जैसा सोचने वाले भारत में, 40 प्रदिशत अनपढ़ लोग है जिसके कारण भारत विक्सित देश नहीं हो सका इसमें मैं क्या करू यार, पढ़ाई, याद रख, नो एजुकेशन, नो लाइफ नो लाइफ? कैसे? देख, एजुकेशन नहीं तो नॉलेज नहीं नॉलेज नहीं तो अच्छी नौकरी व्यवसाय नहीं अच्छी नौकरी व्यवसाय नहीं तो पैसे नहीं पैसे नहीं तो इज़्जत नहीं, फिर तो जिन्दगी की हर मूड पे प्राब्लम ही प्राब्लम ही श्रेयांच, मैं तो दीरु भाई अम्मानी बनने वाला हूं, बूलो, वो कितना पड़े थे? तीरु भाई भी कही बार अपने कम पड़ाई पर सूस करते थे, और उन्होंने भी अपने संतानों को उन्देश में श्रेष्ट पड़ाई करवाई थी, चिन्ता मत कर, मैं भी अपने पुत्रों को पड़ा लूँगा है, और मैं तो तो पच्चता है, प्रियांच, दुनिया म में ध्यान दे, याद रख, नूँ एजुकेशन, नूँ भाई, नहीं, सब कुछ भाग्य से मिलता है, तो पच्चता है, तो पच्चता है, फिर क्या हुआ, शालो बीद गए, श्रियांच अच्छा पड़कर कैनेडा चला गया, और प्रियांच, क्या वो देरिभाई जैसा बना, नहीं, दस्वी कक्षा में दो बार फेल हुआ, बारावी में से तो निकल ही नहीं पाया, फिर, उसको सस्ती नौकरी पर लगना पड़ा, फिर, तीन साल के बाद मा मर गई, एक साल तो गर का सब काम भी बाप बेटे को करना पड़ा, वेरी बैर, कोल से अच्छी की देने को तयार नहीं था, सभी पूछते थे, लड़का कितना पड़ा है, फिर तो प्रियांच को, हाई राम, एक अपाहिस लड़की से साधी करनी पड़ी, पब्बू, ये तो बड़ा दर्द भरा एंड है, नहीं यार, कहानी तो अब शुरू होती है, क्या? मिस्टर प्रियांच, गैर जिम्मेदारी की भी कोई हद होती है, क्यों? कौन सी गैर जिम्मेदारी? आपके पिताब 20 दिन से कह रहे थे, कि उनके सीने में बाई और दर्द हो रहा है, और आप? हर रोज, सेक करते थे शेक करते थे? इतना नौलिट नहीं? स्कूल में गए हो की नहीं? चलो छोड़ो सब, ये लो डॉक्टर मेहता का पता तुम्हारे पिता के हार्ट को कुछ भी हो सकता है ऐसे अनपढ़ आदमी ही परिवार को मारते हैं कहां जाना है? किसका काम है? अब जी, डॉक्टर मेहता का काम है एपोइंट मेंट ली? क्या? कुछ पढ़े नहीं हो क्या? मेरे जितना मी नौलेज नहीं है चलो चलो, चलो चलो, साइड में बैठो चलो ना जाने कहां से? अगर देखो भाई, इजज़त से बात करो इज़त? चलो दूर बैठो दूर, दूर वहाँ उस कोने में कीपर, स्टॉप पेशन्ट से इस तरह बात नहीं करते जरा प्रेम से सौरी मेनेजर साब बूलो, क्या हुआ? जी, मेरे पिता जी को हाट में देखो, चिंता मत करो सब ठीक हो जाए मिलान की साब? इनके लिए केस, फाइल और फॉर्म ले आओ और फिर डॉक्टर के पास लेके जाओ मैं मिटिंग में जा रहा हूँ धन्यवाद, धन्यवाद मेनेजर साब ओके, ओके सब कुछ हो जाएगा डोंट वरी ये कैसे भरा जाता है? पेन से हाँ? हाँ, पर प्रियांश तीरा नहीं, इसका छोटा लाल, वेरी गड़्ड येलो, और लाव स्वारूब ये तोड़ी देर में बुलाओंगा, ना देखो जी, धन्यवाद तुम दुसरों की मदद करो, वो तुमारी मदद करे और यही जिंदगी है जीवाद, एजुकेसन है तो बहुत कुछ है पूपच्टाइगा जेलो, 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 जेलो देखिए, बड़ा कॉम्प्लिकेटड और सीरियस केस है यह दरसल आप बहुत लेट हो चुके हो लेकिन अभी इस केस में कुछ भी हो सकता है तुरंद ही ओपरेशन करना पड़ेगा आप एक काम कीजिए जल से जल ये दवाई और कुछ स्पेशल सामान ले आओ देखो ये सब थोड़ा महंगा है इसलिए हम नहीं रख पाते जी साहब नर्स, अरे जड़ा इसे आईस्वी में ले जाओ ज़रा सामान आने पर तुरंद ही ओपरेशन शुरू होगा आप ज़रा जी साहब तू पच्टाइब क्या कहा डोक्टर साहब ने जी ये देखो ये दवाईया और सामन इस पते पर मिलेगा हाँ पर पर क्या कितने रुपे लगेंगे पर बस यूँ कुछ चालीस पचास हजार हो जाएगा क्या चालीस हजार इतने सारे पैसे मैं कहां से लाऊंगा बैंक बैलेंस बच्ट नहीं है नहीं मेडिकलेम है वो क्या होता है हाँ तो तो आप सब सगों से उधार लो या लोन लो ये पर जल्दी से सब ले आओ वरना नहीं नहीं मैं कुछ करता हूं कुछ करता हूं कौन करेगा मदद मजदूर इसे जैसे पैसे घर चलता है तीन मेने का किराया बाकी है अब तू पच्टाएगा देख एजुकेशन नहीं तो नॉलेज नहीं नॉलेज नहीं तो अच्छी नौक्री व्यवसाय नहीं अच्छी नौक्री व्यवसाय नहीं तो पैसे नहीं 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 तू पच्टाएगा नहीं मामा जी पिता जी की तब्यद बहुत खराब है अब मुझे 20-30,000 का देखो प्रियांश मेरे नए घर का काम का चल रहा है फिर भी तुम कहते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा 10,000 का बंदूर दो घंटे बीद गए प्रियांश ने बहुत सारे फोन की पर किसी ने मदद नहीं की वो बहुत निराज हो गया काका जी क्या आप पैसों की मदद कर सकोगे देखो प्रियांश फिलाल तो मैं भी करजे में हूँ क्या करूं यार मैं तो कैनेडा जा रहा हूँ पर कभी भी ज़रूरत पड़े तो बेजिजग फोन करना यह लिकार्ट हाँ चा श्रेयांश को फोन करता हूँ वेलकम इफ यूद लाइक टोच विफ श्रेयांश दायल 1-0-1 श्रेयांश भी नहीं उठाता आप तो पहते हैं समय पे काम आए वो मित्र करता है। क्यों क्या हुआ सारी प्रियाश ची पर क्यों देखिए भगवान की मर्जी से सब कुछ होता है क्या शायद आप दवाईया लेके जल्दी आ सकते तो चुटाला बच जाते पर अब पर मैं क्या करूं पैसे के बिना कि वो तो आपका विशे है शाले पिता जी पिता जी मुझे आप कर दीजिये पिता जी आप कि मेरे ही कारण आप मैं आपको नहीं बचा पाया पिता जी मुझे माफ कर दीजिए एक दीजिए बचाव पाया भी जीए हाओ कर दो कर दो तुने मुझे एक फोन भी नहीं किया मैं कल ही करने लासे आया, तो जाना कि एक फोन थो मैंने फोन थो किया था पर तुने उठाया नहीं क्या? ऐसा नहीं हो सकता कोई अंग्छेजी में कुछ बॉल रहा था कुछ पता नहीं चला मुझे नो सिर्फ एक्स्टेंशन नंबर दबाना था तुझे अंग्रेजी कहां आती है मुझे माफ कर देना यार मैं तेरे बारे में गलत सोच बैठा पर ये सब कैसे हो गया तेरी बच्पन की बातें अगर मैंने मानी होती देख एजुकेशन नहीं तो नॉलेज नहीं नॉलेज नहीं तो अच्छी नौकरी व्यवसाए नहीं अच्छी नौकरी व्यवसाए नहीं तो पैसे नहीं पैसे नहीं तो इज़त नहीं फिर तो जिन्दगी की हर मूल पे प्राब्लम ही प्राब्लम तो ये दिन नहीं आता चिंदा मत कर मैं तेरे साथ हूँ मुझे अब सब समझ में आ गया है एड्यूकेशन और नॉलेज ही सब का साथी है मैं अपने बच्चों को बहुत पढ़ाऊंगा तक कि उन्हें कभी जीवन में मेरी तरह पच्ताना ना पड़े सर किस ओर कहां गया अरे हां वो कहां गुम हो गया अभी तो था तुम और हम कहानी में लीन हो गये और वो पर वो गया कहां लगता है बोली सही निशाने पर लगी हाँ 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 पबू की कहानी असर लाती है एड्यूकेशन नहीं तो कुछ नहीं नुए जुकेशित नुँ लाइफ बच्चों पूरी लगन से पूरी मेहनत से पड़ो वर्नापच ताओगे